हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब तो वेलकम तो माई चैनल फार्मेसी एक्जिट एक्जाम जहां पर हम एक्जिट एक्जाम हम 2024 के लिए प्रेपरेशन कर रहे हैं ठीक है आज हमारा बायो केमिस्ट्री का फोर्थ और लास्ट वीडियो है आज के वीडियो में हम दोनों चीजों की बात कर लेंगे एक तो हम पढ़ेंगे अंजाइम्स के बारे में और एक पढ़ेंगे विटमिंस के बारे में है तो ये आपके दोनों ही topic important है, हाँ जी बिलकुल मुकेश 50% necessary हैं एक subject में, मैं मेरा एक doubt है, तीन दिन paper होने वाले हैं, एक दिन में आपके तीन paper होने वाले हैं, उन तीनों paper में, वो तीनों paper जो हैं, वो एक ही paper आएगा उनका, तो उस पूरे के पूरे paper में आपको 75 नंबर लेकर आने हैं, चाहिए आप जिस subject में जितने लेकर आते हैं, उससे कोई फरक नहीं पड़ता, ठीक है, तीन paper जो होने वाले हैं आपके तीन दिन, उनमें से अलग अलग आपको 75, 75, 75 नंबर लेकर के आने हैं, ठीक है, 50% एक paper में, यानि कि जो आपका एक paper होने वाला है, तीन को उसमें 75 आने चाहिए हैं, चार वाले में 75 आने चाहिए हैं, और पांच वाले में 75 आने चाहिए हैं, हर subject का नहीं है, हर paper का है, ठीक है, और अगर कोई doubt हो तो और पूछ लीजेगा, वरना हम next बढ़ते हैं, आपका जो तीन को paper होने वाला देर सो नंबर का, उसमें से आपको 55 लाने हैं, चार वाले में आपको 55 लेकर लेकर आने हैं, ठीक है, चलिए, तो start करते हैं, है ना, चलिए, तो जल्दी से start कर लेते हैं, आज fourth lecture है, हमारा आप लोगों को already पता ही होगा, तो अभी हम पढ़ने वाले हैं, अपना जो हमारा enzymes topic है, इसको पढ़ेंगे सबसे पहले, ठीक है, अरे भाई, ठीक से रगचा, वो दे ना, अगर आम एको वो दे, तो उससे एच्छे सा हो जाए, ये, keyboard, ठीक है जी, तो बोड़ पे class नहीं होगी आज, क्योंकि हमार लाइट नहीं आ रही है इधर, तो आज इसी तरी के सही पढ़ते हैं, ये, दिखा दिखा दिखांगे काम करता है, कभी में करता भी करता है, चलो कोई ना ऐसा ही करता है, ठीक है, चलिए, तो देखो enzymes के बारे में हैं, आज जो हमारा lecture है, तो पहले enzyme के बारे में एक दो बा इस तब भी आ जाएंगे, ठीक है, तो देखो सबसे पहले आप सब लोगों को पता होगा कि जो enzymes हैं, इनको हम bio catalyst या biological catalyst भी बोलते हैं, क्यों बोलते हैं, क्योंकि जैसे जो catalyst होते हैं, वो बाहर हम reaction जो करवाते हैं, लैब में, उसमें डाल देते हैं, तक कि reaction जो है, वो जल् catalyst बोल देते हैं, तो ये enzyme के बारे में इतने चीज़ पता होने चुछ है, इसके बाद में next चीज़ है, वो ये है कि ये कभी भी reaction में consume नहीं होते हैं, यानि ऐसे नहीं होता है, जैसे सोचो enzyme है, उसने आपका digestion करवाने में help करी हैं, जैसे lipase होते हैं, तो इन्होंने help करी digestion कर अलब क्या है, जैसे कि हमारी body के अंदर सुचो 10 reaction हो रही है, वैसे तो बहुत सारी होती है, पर अगर मैं example के लिए बता हूँ, अगर 10 reaction हो रही है तो 10 reaction के लिए हमें अलग enzyme चाहिए होगा, ऐसा नहीं है कि एक enzyme, एक से ज़्यादा type की reactions को कर दे complete, ऐसा नहीं होता, specific होते है यह कि एक reaction के लिए जो enzyme responsible है, वो उसी reaction कोई करेगा, ऐसा नहीं है कि वो और भी reactions को कर देगा, ठीक है, तो specific होते हैं, यह अपने action में, यह protein होते हैं, नेचर में, तो protein के बने हुए होते हैं, यह बहुत important बात है, क्योंकि ऐसे वाले question, यह वाला question बड़ा पूछा जाता है, तो यह protein के बने हुए होते हैं, यह चीज आपको याद रख लेने हैं, और अगर मैं next, इसके बारे मैं बात करूँ, तो जो बहुत important चीज है हमारी, उसको हम बोलेंगे, कि जो functional unit होती है enzyme की, उसको हम बोलते हैं, holo enzyme, ठीक है, यानि कि जो enzyme काम करता है, उसको हम क्या बोलें होलो enzyme बोलेंगे, अब यह जो holo enzyme है न, यह basically दो पार्ट से मिलकर के बना हुआ होता है, ठीक है, यह बहुत important बात है, यह समझेगा अच्छे से, क्योंकि अगर यह नहीं समझा आपने हैं, तो आगे फिर अच्छे से आपको कुछी समझनी आने वाली है, ठीक है, चलिए, त को को फेक्टर बोलेंगे, ठीक है, को फेक्टर फिर से दो चीजों से मिलकर के बना हुँ होता है, को enzyme और prosthetic group, ठीक है, अभी इन सब के बारे मैं समझाओंगे, मैं चिंता मत करिएगा, एक हो गया prosthetic group, ठीक है, अब हमें देखो समझना क्या है, यह जो हमारा apo enzyme होता है, यही apo enzyme ही करता है, जो कि protein का बना हुआ होता है, ठीक है, लेकिन यह apo enzyme inactive होता है, यानि कि यह अभी निश्क्रिय होता है, यह सक्रिय कब होगा, तो यह सक्रिय तब होता है, जब इससे आकर के co factor bind हो जाता है, और अभी आपको बता चल गया होगा कि co factor और apo enzyme जब दोनों आपस में bind हो जाते हैं, जैसे समझो, यह हमारा apo enzyme है, और यह हमारा co factor है, ठीक है, तो यह apo enzyme है, यह apo enzyme है, यह apo enzyme अभी किसी काम कर नहीं है, यह कोई काम नहीं कर सकता, यह काम करना कब start करेगा, जब यह co factor आकर के से bind हो जाएगा, यानि कि यह ऐसे आकर के से bind हो जाएगा, तो अब को-फेक्टर या इसको कौ ओएंजाइम भी बोल देते जैसे नीचे बोल देती तो आपको यह याद रहना है दोनों चीजे, वहाँ पए कोफेक्टर भी लिखा हुआ हुस सकते कौ ओएंजाइम भी तो जब इसे कौ फेक्टर या कोएंजाइम गांकर के whole enzyme बुलेंगे, यानि कि ये दोनों चीज़ें आपस में bind होनी ज़ी जो है तब जा करके काम होगा, ठीक है, तो apo enzyme हमारा main part होता है, जो की protein का बना हुआ होता है, बाकि जो co factor हमारा part होता है, वो non protein part होता है, यानि कि ये protein का नहीं बना हुआ होता है, ये organic और inorganic matter का बना हुआ होता है जिसमें से को एंजाइम और प्रोस्थेटिक ग्रॉप इन ओर्गेनिक होता है उतना डीटिल में भी मत जाईए आप बस इतनी चीज़ याद रखिए कि जो हमारा को फेक्टर या को एंजाइम है वो हमारा प्रोटीन का नहीं बना हुआ होता है यानि नौन प्रोटीन होता है और जो एप्रोटीन का बना हुआ होता है यही हमारा अगर पूछा जाए कि में इनले letter कों सा है जो काम करेगा अफकर होता है क्या क्या करने है कि में इन क्यों करता है नह quantify होता है लेकिन यह resident अगर सब्कूरी करने के चलिए कि इस का अंसर बाद में बताती हूं ठीक है अभी हम इसको कवर कर लेते हैं पहले ठीक है ठीक तो यह इतनी चीज आपको हो गई हो गी क्लियर अभी हम नेक्स चीज पर बढ़ते हैं ये चीज आपको अच्छे से बहुत clear हो गई होगी ठीक है अब देखो यहां पर अगर हम एक और चीज के बारे में पढ़ते हैं तो एक और चीज हमारी आज़ती है कि जो enzymes होते हैं वो कितने तरीके के होते हैं यानि enzymes का classification क्या होता है ठीक है अब classification पर हमाएंगे तो हमको क्या याद रखना है ओथ लिल या reductase ठीक oxydo reductase का मतलब क्या है oxy का मतलब oxidation और reductase का मतलब reduction ठीक है तो जो भी हमारा oxydo reductase enzyme होता है यह क्या करता है basically oxidation और reduction जो भी reactions होती है उन में involved होता है oxydo reductase अगर हम second enzyme की बात करें तो t4 हो जाएगा transferase ठीक है transferase से ही आपको समझा रहा होगा कि यानि कि यह क्या करेगा कोई भी functional group को transfer करता है ठीक है क्या करता है functional group को transfer करेगा इधर से उधर ठीक next अगर हम आ जाते हैं तो next आ जाता है हमारा hydrolyze hydrolyze ठीक है अब देखो lies या lysis जहाँ पर भी add हो जाता है जहाँ पर भी lies लिख रहा हो या lysis लिख रहा हो उसका मतलब कि तोड़ना ठीक है lies लिख रहा हो या lysis लिख रहा हो उसका मतलब होता है breakdown करना तो यह जो hydrolyze है न यह भी breakdown करता है मतलब hydrolysis करता है ठीक है इतनी चीज आपको याद रखनी है next आ जाएगा हमारा lies तो यहाँ पर भी देखो क्या लिख रहा है lies में lies ही लिख रहा है यह क्या करेगा यह भी हमारा basically remove करता है water को या add करता है water को जो lies होता है next enzyme के अगर बात करें तो next होता है हमारा I4 isomerase isomerase जो है वो isomer जो होते हैं या isomerism जो होती है जैसे एक isomer से दूसरा isomer बनना तो उन वाली reactions में हमारा isomerase जो होता है यह involve होता है बाकि next आ जाएगा हमारा ligase, ligase जो है यह क्या करता है हमेशा यह दो चीज़ें होती है उनको आपस में जोडने का काम करता है ligase जैसे कल आप DNA ligase पढ़ रहते तो वो क्या करता है DNA ligase दो जो अलग-अलग-अलग-अलग हमारे यह है मतलब यह जैसे DNA बन गया इस पर आकर के जब वो लगते हैं ना nitrogenous base लगते हैं तो DNA ligase ही उनको add करवाता है ठीक है तो ligase क्या करता है दो चीज़ें को आपस में जोडता है हमेशा चाहें कहीं पर भी हो ligase का काम होता है जोडना hydrolyze या ligase का काम क्या होगा lies लिख रहा हो मतलब तोडने का काम करेगा और ligase मतलब जोडने का काम करेगा तो यह चीज़ याद रखने है अच्छे से ठीक है बगी transference और इसमें कोई दिक्कती नहीं होगी आपको यह clear सब हो ही गए होंगे ठीक इतनी चीज़ याद कर लेनी है आपको बहुत अच्छी तरीके से इसके अलावा मैं सोच रही हूँ कि आगे जो questions आएंगे हम उनमें ही अच्छे से करेंगे ठीक है बाके चलिए पढ़ते हैं भी आगे वाले वैसे और भी चीज़े हैं जैसे enzyme inhibition वाला पार्ट जो है वो भी important है पर वो हम आगे जब questions आएंगे तभी ही करेंगे इतना अभी के लिए याद रख लो क्यूंकि आगे questions आएंगे वो इन ही चीज़ों से ही related है भी सारे के सारे questions ठीक है चलिए हां जी बिलकुल लाइगे जो है वो binding work करता है यानि कि join कराने का काम करता है ठीक चलिए तो देखो पहला question है enzyme जो है वो substance होता है ऐसा substance है जो कि क्या करता है hydrolyze करता है या dehydrate करता है या catalyst की तरह काम करता है या heat को energy में convert करता है तो सबसे best definition है यहाँ enzyme की वो क्या है कि ये act करता है catalyst की तरह यहाँ पर क्या लिखा हुआ हो सकता है और कि ये एक bio catalyst होता है या और क्या लिखा हुआ हो सकता है biological catalyst होता है सबका मतलब एक ही है ठीक है तो c option correct हो जाएगा next है enzyme are sensitive to change in enzyme किस चीज़ के लिए sensitive होते हैं यानि कि अगर आपने किस चीज़ को जादा या कम कर दिया तो enzyme की काम करने की जो शक्ति है यहाँ वो कम या जादा हो जागी किन किन चीज़ों पर तो PH पर भी depend करता है हना यह PH small PH और capital H बनेगा यहाँ पर तो PH पर भी depend करती है enzyme की जो activity होती है हर चीज पर depend करती है कि जादा कम temperature नहीं होना चाहिए और जो substrate का concentration है अब substrate क्या होता है जैसे देखो यहाँ पर यह एक substrate है है ना इससे enzyme जो है जबी भी enzyme इस पर work करेगा तो इस substrate को product में convert कर देता है तो यह समझो हमारा product बन गया ठीक है तो यह substrate होता है वो क्या होता है जिसमें enzyme reaction करवा के उसको product बनाएगा ठीक है तो substrate का concentration कितना है इस चीज़ पर भी depend करेगा क्योंकि अगर substrate का concentration ही कम हुआ तो enzyme कितना ही दे दो अगर यह part कम हुआ substrate तो enzyme कितना भी ज़ादा दे दो वो ज़ादा product थोड़ी बना देगा है ना अगर substrate का concentration ज़ादा हुआ तो enzyme मिल करके ज़ादा product बना देगा ठीक है clear हो गया आपको तो इसलिए substrate की concentration पर भी depend करेगा सारी की सारी चीज़ और करेक्ट है यानि कि जो हमारा d option है वो यहाँ पर हो जाता है correct next question की तरफ बढ़ेंगे next one of the following is not the property of enzyme इनमेंसे कौन सी प्रोपर्टी enzyme की नहीं है पहला है कि enzyme जो है वो colloidal होते हैं बिलकुल एकदम correct बात है proteinaceous होते हैं यानि की protein के बने हुए होते हैं तो यह मैंने आपको पहले समझाय था कि protein के बने हुए होते हैं ना next हमारा highly specific होते हैं तो बिलकुल बहुत तो यहां पर हमारा कौन सा प्रॉपर्टी नहीं हो जाएगा हमारा जो थर्मो स्टेबल है यह प्रॉपर्टी नहीं होगा क्योंकि आपने अभी अभी पीछे देखा कि जो टेंपरेचर है उस पर भी डिपेंड करती है एंजाइम की एक्टिविटी तो अगर और वैसे भी यह प्रोटीन के बने हुए होते हैं तो आपको पता होगा प्रोटीन अगर हाई टेंपरेचर हो तो प्रोटीन जो है वो प्रेसिपिटेट हो जाती है तो अगर टेंपरेचर बढ़ा है आपने तो एंजाइम जो है वो खराब हो जाएगा बेकार हो जाएगा तो थर्मो सबस्टेट के साथ non-covalent bond से या फिर is kept by primary structure alone देखो यहाँ पर अगर हम देखें तो rigid shape का होता है या फिर preserved even after denaturation denaturation के बाद भी अच्छा तो नहीं रह सकता क्योंकि protein का बना हुआ होता है तो अगर denaturation हो गया यानि denaturation का मतलब क्या होता है गर एक बार उसकी shape बिगड़गी खराब हो गया तो खराब हो गया तो खराब ही हो जाएगा फिर दुबारा सुधर नहीं सकता ठीक है यहाँ पर हमारा c option correct हो जाएगा कि यही हमारा bind करता है substrate के साथ ठीक है तो c option correct हो जाएगा जो मैं आपको ब following factor does not affect enzyme activity यानि कि enzyme की activity को इनमें से कौनसा factor affect नहीं करेगा या उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा तो पहला हमारा जो option है वो है यहाँ पर water activity दूसरा है product का nature थर्ड है enzyme का concentration फोर्थ है substrate का concentration देखो concentration तो enzyme का भी substrate का भी दोनों ही affect करेंगे जैसे मैंने आपको थोड़ी तर पहले समझाय था कि substrate का concentration अगर जादा रखोगे तो product भी जादा बनेगा enzyme का concentration जादा रखोगे तो भी जल्दी reaction होगे और product भी जादा बनेगा water की जो activity है वो भी affect करेगी क्योंकि बहुत सारे enzyme ऐसे होते हैं जो की basically hydrolysis करते हैं तो वहाँ पर अगर water present होगा तो जल्दी से reaction ह हो जाएगी जो product का nature है product क्या है जैसे यह हमारा substrate है और यह हमारा enzyme है ठीक है यह यहाँ पर reaction हो गई और यह हमारा product बन गया जो भी product बना समझों यह हमारा product बन गया ठीक है तो जो भी चीज है enzyme की जो activity है उसको product थोड़ी ना product तो बाद में बन गया तो यह कैसे affect करेगा यह ना कोई प्रभाव डाल सकता है, एंजाइम की जो एक्टिविटी है, यानि कि वो कितनी देर काम करेगा, कितनी देर नहीं करेगा, वो सारी की सारी चीज़ें, तो यहाँ पर जितनी भी चीज़ें हैं, यही तो इनी पर ही तो डिपेंड करेगा, यही तो उस पर प्रभाव ड प्रोडक्ट बन गया उसका तो कोई फरक पड़ेगा ही नहीं तो प्रोडक्ट का नेचर क्या है इस चीज का कोई फरक ने पड़ेगा एंजाइम की एक्टिविटी के उपर यानि कि अगर कोई फरक को मिला दो एंजाइम के साथ तो उसको हम क्या बोलते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं होलो एंजाइम जैसे मैंने आपको बताया था कि होलो एंजाइम जो है यही में चीज है यही हमारा एंजाइम है पर यह दो चीजों से मिलकर के बना हुआ होता है क तो यहां पे कोईन जाम लिखा हुआ हो सकता है तो जो यहां पे यही ही पूचा है कि कोईन के साथ में जो फेक्टर के सात उत्ति हमेंтовable . जो全部 और इंजाम मिलाता है तब हम उसके क्या बोलते हैं जो एनजाम मिल जाता है तो इस sailoni, क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं हम whole enzyme ठीक है? यह चीज याद रखिएगा यह सीलिए मैंने starting में समझाई थी क्योंकि main चीज यहीं से ही start होती है enzyme की यह आपको बिलकुल एक दम crystal clear होना चाहिए concept ठीक? चलिए next question की तरफ बढ़ेंगे तो next हमारा question है जो active site होती है conjugated enzyme की वो किस से बनती है? active site जो होती है ठीक है? तो active site का मतलब क्या है? जहां पर basically जहां पर substrate आकर के bind करेगा और जहां से हमें हमारी जो reaction है वो मतलब proceed होगी आगे बढ़ेगी ठीक है? तो एक enzyme के active site के लिए हमें दोनों चीज़ें चाहिए, apo enzyme भी चाहिए और co factor भी चाहिए, दोनों चीज़ें चाहिए, यानि कि D option जो है वो हमारा correct होगा है ना? क्यूंकि देखो apo enzyme ही है main, जो reaction करवाएगा लेकिन apo enzyme से co factor या co enzyme bind होना चाहिए, तब जाकर के apo enzyme काम का होता है, परना तो यह inactive पड़ा रहता है, किसी काम का ही नहीं होता है, co factor जब आकर bind होगा, apo enzyme से तब apo enzyme active होता है, जिसको हम holo enzyme बोल देते हैं, ठीक चलिए, next question के तरफ बढ़ेंगे, protein portion of the holo enzyme is protein portion जो होता है, holo ठीक होता है, ठीक है, co factor जो है, यह non protein है, यानि कि co enzyme हो, चाहिए, co factor हो, चाहिए prosthetic group हो, यह तीनो non protein part है, protein के नहीं बने हुए होते हैं protein वाला portion कौन सा है, apo enzyme main portion कौन सा है, apo enzyme जो काम करेगा, ठीक है, चलिए next question के तरफ बढ़ेंगे तो next जो हमारा question है, यह है, which of the following term best describe a co factor that is firmly bound to a apo enzyme, co factor जो की apo enzyme से bind होता है, ठीक है तो अभी आपको समझा आगे है, holo enzyme दो चीजों से बना हुआ है, apo enzyme co factor से, ठीक है, वो ही वाला concept अपने दिमाग में लेके रखो, फिर सारी चीज़ने ठीक हो जाएंगे, ठीक है, which of the following term best describe a co factor that is firmly bound to a apo enzyme, इसको कौन best describe कर सकता है, prosthetic group, ठीक है, क्योंकि prosthetic group हम किसको बोलते हैं, देखो prosthetic group हम किसको बोलेंगे, उसको बोलते हैं, जो हमारा substrate के साथ bind करता है, जिससे suppose करो, अगर मैं यहाँ पर structure बनाओ, यह हमारा substrate है, ठीक है, यह हमारा substrate है, अब यहाँ पर जो हमारा apo enzyme है, वो suppose करो apo enzyme है न, इस तरीके का बना हुआ है, ठीक है, अभी यह क्या है, inactive form में, जब इस जब इस apo enzyme से co factor आकर के bind करेगा न, तो suppose करो, इसका co factor इस तरीके का है, ठीक है, तो यह यहाँ पर आकर के bind हो जाएगा, तब जाकर यह क्या बनेगा, active बनेगा, ठीक है, और अब यह वाला जो part है enzyme का, यही ही इसमें जाकर के fit होता है, ठीक है, और अब यह क्या बन जाएगा, देखो, यह क्या बन जाएगा, यह हमारा हो गया, यह हमारा क्या हो गया, यह हमारा हो गया, एपो enzyme, और इससे जाकर के bind क्या हो गया, तो इससे जाकर bind हो गया, यह जो हमारा co factor था, ठीक है, अब यह बना enzyme substrate complex बोलते हैं इसको, ठीक है, तो लिख रहा है ना co factor जहां पर bound होगा आकर के epo enzyme के तो इस part को ये इस part को epo enzyme के एस part को जहां पर हमारा co factor करके bind होना है इस part को हम क्या बोलते हैं तो इस ही part को हम बोलते हैं prostatic group ये भी याद रखिएगा क्यूंकि झितन अभी है मैं enzyme के बारे मैं आगे बताऊंगी आपको कि covalently या फिर non covalently या competitive non competitive enzyme innovation जो है वो क्या होता है तो वहाँ पर यह prosthetic group आएगा ठीक है तो इसको याद रखिएगा क्या होता है prosthetic group next which of the following co factor required separate apo enzyme for transfer of group कौनसी चीज required होती है इसके लिए co enzyme required होती है ठीक है देखो main जो काम करता है न हमारा main function जो करेगा वो कौन करता है main function करता है apo enzyme बाकि जो हमारा co enzyme या co factor है यह क्या करते हैं? जैसे group है उनका addition होना है या फिर groups होना है तो addition removal वाली सारी चीज़ें यह करते है coenzyme बाकि जो main काम होता है जो reaction हो रही है उसको कौन करता है apoenzyme क्योंकि main चीज क्या है हमारी apoenzyme ठीक है बाकि यहाँ पे देखो लिख रहा है co factor required separate apoenzyme for transfer of group तो बाकि जब बाद में जैसे जब हमारी reaction हो भी जाती है तो product को भी enzyme से अलग करने के लिए क्या चीज ज़रूरी होती है coenzyme तो जबी भी किसी भी चीज को अलग करने की बात आ रही है या add करने की बात आ रही है वहाँ पर coenzyme काम करेगा पर जो main function है reaction का वो हमारा apoenzyme ही करता है जो हमारा protein वाला part होता है ठीक चलिए next question की तरफ बढ़ेंगे तो next हमारा question है acetyl group is transferred with the help of one of these enzyme देखो acetyl है आपने acetyl coenzyme पढ़ा होगा ठीक है acetyl coenzyme पढ़ा होगा कहाँ पर जहाँ पर आपने cholinergic system पढ़ा होगा है या parasympathetic system पढ़ा होगा तो वहाँ पर अपने acetyl coenzyme पढ़ा होगा बस उसी से ही याद रखिए acetyl group जो है वो transfer किस से होता है coenzyme से acetyl coenzyme याद रखो तो acetyl group किस से होगा coenzyme से ठीक है तो A option जो है वो हमारा यहाँ पर हो जाएगा correct next question है next question है हमारा वो है active center जो होता है enzyme का वो क्या करता है तो यह हमारा दुबार से repeat हो गया है यह bind करता है substrate के साथ non-covalent bond से ठीक है चलिए next question की तरफ बढ़ेंगे तो next question है अरे भाई ठीक है चलो यहाँ से करके देखता है अभी ठीक है next question है which of the following term best describes a co-factor that is firmly bound to a apo enzyme इसको हम क्या बोलते हैं अच्छा यह भी हमारा basically वो हो गया है क्या बोलते हैं उसको repeat हो गया question ठीक है तो यह भी prosthetic group यह already हो गया है पीछे next है Fischer lock and key model cannot explain ठीक है अब मैं यहाँ पर आपको एक और important चीज़ बता देते हूँ जैसे मैं बोल रहते हैं कि जैसे जैसे important चीज़ें आएंगी तो मैं बता दूँगी देखो enzyme और substrate जो है उसको bind होने के लिए कई सारे scientist ने अपने-अपने model दिये हैं जिन मैंसे दो model बहुत जादा important है एक तो हमारा lock and key model जो है यह बहुत जादा important है और एक हमारा induced fit theory induced fit theory यह दोनों तो आपको यादी रखने है confirm इनको तो भूलना ही नहीं है lock and key theory जो है यह हमारी दी थी Fisher ने ठीक है F-I-S-C-H-E-R यह Fisher ने दी थी और induced fit theory जो है यह दी थी कोश्लेंड इसलिए इसको कोश्लेंड induced fit theory बोलते हैं और इसको Fisher lock and key theory बोलते हैं ठीक है तो यह आपको याद रखना है इसी तरीके से चाहो तो इसी तरीके से याद रख लो Fisher lock and key theory खोश्लेंड induced fit theory ठीक है यह scientist का नाम पूछा जा सकता है lock and key theory किस ने दीती या induced fit theory तो यह आपको याद रखना है अच्छे तरीके से बाकी दो थियोरी और हैं जिसमें से हम enzyme substrate complex formation है एक थियोरी और एक substrate strain थियोरी है तो वह उतना जादा important नहीं है पर यह दोनों बहुत जादा important है इन दोनों के नाम इन दोनों के model दिया था ना यह basically यह बताता है जैसे एक ताले में केवल एक ही चाबी enter करती है वैसे ही हर एक enzyme जैसे ताली एक चाबी जो होती है या चाबी जो होती है वो एक ताले के लिए specific होती है ना ऐसे थोड़ी है एक चाबी से सारे के सारे ताले खुल जाएंगे है ना किसी एक specific ताले के लिए एक चाबी होती है ना वैसे ही किसी एक specific substrate के लिए एक specific एक specific enzyme होता है तो चाबी है हमारी वो क्या है basically enzyme की तरह समझो है ना तो जो enzyme है हमारा वो हर एक substrate के लिए काम नहीं करता है हर एक चीज के लिए काम नहीं करेगा हर एक enzyme एक सिर्फ और सरफ एक किसी substrate के लिए specific होता है जिस तरह से एक ताले के लिए एक चाबी specific होती है ठीक है तो Fischer Lockend की थोरी जो है इन्होंने क्या चीज़ें नहीं बताई थी किन चीज़ों को यह explain नहीं करता है यह चीज यहाँ पर पूछी गई है तो पहला है हमारा inactivation due to denaturation यह इन्होंने बताया है कि अगर तो denaturation हो गया enzyme का यानि heat की वज़े से या किसी भी वज़े से उसकी shape बिगड़ गई ठीक है तो फिर वो काम नहीं आएगा फिर वो खराब हो जाएगा तो यह चीज़ तो इन्होंने बिल्कुल बताई है बाकि next competitive inhibition के बारे में इन्होंने बिल्कुल बताई है कि competitive inhibition देखो basically क्या होता है जैसे यहाँ पर यह हमारा substrate है और यह इसकी site है तो यहाँ पर ही आकरके enzyme को bind होना है जैसे। यह enzyme को बारे को बता रहा थी तो enzyme को आकर इन्होंने का कोब label होता है भो यह पर काम पूरा नहीं तो लmbol concept inhibition हो एंगा यह तो यहाँ पर एक कोई drug अैसे करके provide कर देंगे यह drug यहाँ पर आकर bind हो जाएगी अब यह यहाँ पर आकर bind हो गई तो enzyme इससे bind ही नहीं हो पाएगा तो एक तरीके का यह होता है हमारा competitive inhibition जो non competitive inhibition होता है वो क्या होता है जैसे suppose करो यह substrate है यहाँ पर एक और site है ऐसे करके बनी हुई है और यहाँ पर हमने इस तरह की एक कोई drug दिया है यह drug यहाँ पर आकर bind हो जाएगी इसको हम allosteric site बोलते हैं तो यहाँ पर आकर के bind हो जाएगी main site से bind नहीं हुई तो इस वाली drug का enzyme के साथ कोई competition नहीं है क्योंकि enzyme को तो यहाँ के bind होना है जबकि इस drug को यहाँ के bind होना है तो कोई competition नहीं है इसको हम बोलते हैं non competitive inhibition पर जब यह यहाँ पर आकर bind हो जाएगा तो enzyme अपना काम नहीं कर पाएगा यह bind नहीं हो पाता, इसलिए inhibition बोल रहे हैं लेकिन क्यूंकि competition नहीं है, एक site नहीं है दोनों की अलग-अलग site हैं, दोनों की अलग-अलग, तो इसलिए ह हम इसको क्या बोलते हैं non competitive बोलते हैं competitive किसको बोलेंगे जैसे मैं अभी इसका बता रही थी कि यह भी यहीं पर आकर बाइंड होना है एंजाइम भी यहीं आकर बाइंड होना है दोनों का competition होगा same site पर बाइंड होने के लिए ठीक है तो इन्होंने जो competitive inhibition है इसके बारे में भी बहुत अच्छे से समझाया है यह वाला जो हमारा drug और enzyme एक ही साइड पर आकर करके बाइंड होने और बाकि इन्हो ने बताया है बाकी इन्होंने जो allosteric modulation होता है इसके बारे में इन्होंने नहीं समझाया है ठीक है चलिए तो next question की तरफ बढ़ेंगे next question है वो है induced fit theory जो है वो किसने दी थी तो जैसे मैंने बताया था दोनों के दोनों scientist के नाम आपको बहुत अच्छे से याद रखने है तो यह दी थी कोशलेंड ने B option हमारा यहां correct हो जाएगा next है in non competitive inhibition यानि non competitive inhibition में basically होता क्या है ठीक है तो अब मैं यहां पर जो मैं आपको बता रही थी कि कुछ important चीज़ें हैं वो मैं आपको अभी यहां पर समझा देती हूं तक कि आपको थोड़ी सी समझा जाएं चीज़ें है ना क्योंकि यहां पर यह चीज़ हमारी थोड़ी सी important हो जाती है ठीक है अब देखो अगर हम enzyme inhibition की बात करें enzyme inhibition जो मैं भी आपको पीछे थोड़ा समझा रही थी ठीक है enzyme inhibition की बात करें तो जो हमारा enzyme inhibition होता है वो basically हमारा तीन तरीके का होता है ठीक है पर दो तरीके ही बताऊंगे मैं यहां प reversible ठीक अब अगर हम यहां पर reversible की बात करें तो reversible का मतलब क्या है कि देखो यहां पर यह हमारा substrate है ठीक है यहां पर यह हमारा enzyme इससे आ करके bind होना था ठीक है लेकिन जो हमारा drug है वो यहां करके bind हो गया तो इसलिए enzyme bind नहीं हो पाएगा ठीक है तो इसको बोलते हम reversible inhibition अब reversible inhib बिशन में क्या होगा कि यह drug जब तक बाइंड है इससे substrate के साथ तब तक enzyme नहीं bind कर रहा ठीक है लेकिन जैसे ही substrate यहां से हट जाएगा तो enzyme आपके bind हो जाएगा reversible का मतलब है क्या है जब तक drug असर करेगी तब तक हमारा enzyme नहीं bind हो करके अपना काम कर सकता लेकिन जैसे ही यहां से drug हट जाएगी हमारा enzyme तुरंत bind हो जाएगा इसका मतलब होता है reversible यानि कि bind हो जाएगा फिर नहीं चाहिए तो हट जाएगा चाहिए तो तो फिर से bind हो जाएगा नहीं चाहिए तो फिर से हट जाएगा इसको बोलते हैं reversible यह reversible जो है यह फिर से दो तरीके का होता है जिन मैंसे एक को हम बोलते हैं competitive जो मैं अभी आपको उपर बता रही थी competitive यानि एक ही साइट पे दोनों जीज़ें bind होनी है और non competitive यानि कि अलग-अ value जो होती है वो तो हमारी बढ़ जाती है ठीक है वी max जो होती है उसके साथ कुछ नी होता कुछ नी होता पे cross लगा लो बस ठीक है जो हमारी v max value होती है उसमें कुछ नी होता km value जो है वो हमारी बढ़ जाती है अगर हम non competitive की बात करें तो यहाँ पर km के साथ कुछ नी होता KM value as it is रहती है, unchanged रहती है लेकिन जो हमारी Vmax value है वो हमारी decrease हो जाती है यहनी कि कम हो जाती है ठीक है, अगर इस तरीके से याद करोगे न तो हो भी जाएगा, वैसे रटोगे तो नहीं हो पाएगा ठीक है, याद रखो हमेशा competitive में क्या होगा पहले वाले में, ऐसे याद रखो, पहले वाले में क्या होगा KM बढ़ जाएगा, Vmax के साथ कुछ नहीं होगा दूसरे वाले में क्या होगा, KM यहाँ बढ़ रहा था पर यहाँ पर KM के साथ कुछ नहीं हो रहा है यहाँ वो unchanged हो रहा है, लेकिन Vmax क्या हो रहा है non competitive यानि यहां की बात चल दी है ठीक है तो non competitive inhibition जो होता है उसमें क्या होता है देखो km unaltered रहता है unaltered का मतलब क्या हो गया कि कोई change नहीं होगा उसमें unaltered की जगा unchanged भी लिखा हुआ हो सकता है exam में ठीक है तो km value जो है वो unchanged रहती है यानि कि इसमें कोई भी बदलाव नहीं आता है पर जो vmax value है वो decrease हो जाती है यानि कि reduce हो जाती है ठीक है तो d option हमारे यहां correct हो जाएगा अगर आप से पूछा जाए competitive में क्या होगा तो competitive में क्या होगा जो km value है वो बढ़ जाएगी जबकि vmax value जो है वो unchanged रहेगी या unaltered रहेगी ठीक है तो ये चीज़ पर थोड़ा सा ध्यान दीजेगा इस तरीके से इसको लिख लीजेगा कहीं पर तकि आपको याद हो जाए अच्छे से ठीक next question की तरफ बढ़ेंगे तो next जो हमारा question है ये है one of the following is not true for competitive inhibition of enzyme competitive inhibition अभी आप समझगे दोनों चीज़ें एक ही side पे आकर के बढ़नी है दोनों में competition होगा ठीक है तो पहला जो हमारा option है वो है कि ये reversible होता है दूसरा है ये देखो reversible ही होता है जो competitive inhibition होता है न वो reversible ही ह जाता है जिसको हम क्या बोलते है irreversible inhibition ठीक है अब और उपर मैंने बताया था है दो तरीके के होते हैं एक होता है reversible ठीक है reversible डो तरीके के होते हैं ज़िनमें एक competitive और एक non competitive तो यहहाँ पर competitive की बात हो रही है तो competitive क्या है हमारे reversible ही तो है ठीक है irreversible तो हमारा दूसरा वाला classification होता है यह competitive तो इसमें आता ही नहीं है irreversible में ठीक है तो जो चीज़े मैं इस तरीके से समझाती हूँ वो यह अच्छे से पढ़ लोगे न तो अराम से आपको याद रह जाएंगी अधिये चीज़े चीज़े नेक्स टैन करेक्ट बात ऑफ यह एकदम वाधा इसलिए तो एक साइट पर आकर बाइंड करेंगी जो मैं भी आपको समझा रही ती है न यह हमारा ड्रग है अंजाइम भी इस तरीका का होगा कि इसमें आपकर के fit हो जाए और जो हमारा drug है वो भी इसी तरीके का होगा कि इसमें आके fit हो जाए तो दोनों का जो shape होता है जो आकर के हमारा इस site से आकर के bind होना है यह ना वो दोनों का shape same होता है यानि कि दोनो analog होते हैं enzyme भी हमारा और जो हमारा substrate है वो भी ठीक है next the following are silent feature of allosteric enzyme allosteric enzyme जो होते हैं इनके features जो हैं वो कौन कौन से हैं एक को छोड़ करके तो पहला है कि यह multiple submit enzyme होते हैं यह correct बात है allosteric कौन से होते हैं जो main site से हट करके किसी दूसरी site पर बनते हैं ठीक है they are involved in metabolic regulation यह भी correct है और they give a sigmoid graph when substrate concentration is plotted velocity यह भी correct है next they don't show any change in km and vx in presence of modifier देखो यह हमारी एकदम गलत बात है km और vmax कोई भी inhibition हो हर एक inhibition में km और vmax value में दोनों में से किसी ना किसी value में जरूर change हो रहा होगा जैसे अभी हमने थोड़ी देर पहले ही पीछे बढ़े हैं ना कि competitive में km value increase हो जाती है vmax unchanged रहता है लेकिन non competitive में km value unchanged रहती है vmax कम हो जाता है तो यह भी हमने पीछे बढ़ा है तो कुछ भी हो km या vmax में से एक चीज में जरूर बदलाव होता है ना दोनों चीज़ें जो है वो change ना हो ऐसा नहीं हो सकता है किसी भी चीज के अंदर ठीक अब देखो next चीज बढ़ेंगे हम तो next जो है वो आपको क्या याद रखना है यहां पर हमारे डिफरेंट डिफरेंट जो देखो डिफरेंट डिफरेंट नाम से जाना जाता है तो पहला है हमारा multiple form जब होती है उनको हम क्या बोलते हैं तो इनको हम क्या बोलते हैं इनको हम बोलते हैं आईसओ एंजाइम है जिनका structure तो अलग है ठीक है, structure तो अलग है, मतलब different है structure, ठीक है, different या अलग कुछ भी लिखते हो, तो इनका structure तो different होता है, लेकिन function जो होता है, यानि काम जो होता है, वो दोनों का same होता है, जैसे दो enzyme है, उनका structure अलग है, लेकिन उनका function same है, उनको हम iso enzyme बोलते हैं, इसलिए बोला है, multiple form जो होती है सेम एंजाइम की उसको हम क्या बोलेंगे आईसो एंजाइम बोलेंगे बाकी आपको एक दो चीज़ें और याद कर लिए जैसे एक एब एंजाइम भी होता है एब जाइम या एब एंजाइम बोलते हैं इसको तो एब जाइम क्या होता है एबी का मतलब क्या होता है एंटी ठीक है, AB का मतलब क्या हुआ, एंटीबोडी, तो जो हमारे एबजाइम होते हैं, वो basically क्या होते हैं, उन एंटीबोडी को बोलते हैं, हम जो की एंजाइम पर जाकर के बाइंड होते हैं, जैसे ये हमारा एंजाइम है, यहाँ पर आकर के एंटीबोडी लग गई, तो इस प्रिकरसर होता है, एंजाइम का, प्रिकरसर हम किसको बोलते हैं, जैसे सपोस करो, यह हमारा प्रिकरसर है, ठीक है, इसी को ही हम क्या बोलेंगे, इसी को ही हम बोलेंगे, जाइमोजन, ठीक है, और जब यह वाला जो प्रिकरसर है, हमारा जब इस पर को फेक्टर लग जाता यह active form बन जाता है enzyme का तब इसको हम enzyme बोल देते हैं तो enzyme का जो precursor होता है यानि कि जिससे enzyme बनने वाला है इस precursor को हम बोलते हैं gemogen ठीक है तो gemogen जो होते हैं यह क्या होते हैं precursor होते हैं enzyme के और यह inactive भी होते हैं यह काम नहीं कर सकते जब तक यह enzyme में convert ना हो जाए ठीक नेक्स्ट है दा enzyme cytochrome oxidase belong to category of किसको belong करता है यह तो cytochrome oxidase देखो oxidase लिख रहा है यहां पर तो किसको belong करेगा यह आराम से answer लगा सकते है लज़ा है यहां पर reductase लिख रहा हो जाहे इहां पर oxidase लिख रहा हो दोनों ही enzyme oxidase category को belong करेंगे next your oxygen what लैं यह क्या करते है तो यह देखो क्या करते हैं या तो oxidation कर देंगे oxygen reduction असलि simulated op oxygen कर सकते हैं और reductase मतलब reduction भी कर सकते हैं यह मैं आपको उपर ही बता रही थी तो A option हमारा हो जाता है यहाँ पर correct ठीक चलिए next question की तरफ बढ़ेंगे तो next question है इसको हम क्या बूलते हैं तो देखो यहाँ पर सीधा लिख रहा है कि यह hydrolyze कर सकते हैं ester को, ether को या peptide को hydrolyze करने का मतलब क्या हुआ कि इन सारे के सारे bonds को water की help से तोड़ सकते हैं तो इसको हम क्या बोलेंगे यह मैंने आपको उपर ही समझा है था hydrolyze बोलते हैं या hydrolyze ठीक है hydrolyze या hydrolyze भी लिखा हुआ हो सकते हैं ऐसे lyase दोनों का मतलब एक ही है ठीक है तो इनको हम क्या बोलते हैं hydrolyze बोलते हैं यानि कि water की help से किसी भी चीज़ का breakdown कर देते हैं जैसे कि ester का, ether का, peptide bond का या glycosidic bond का इन सब का breakdown कर देते हैं with the help of water hydro मतलब water ठीक next is the enzyme which can add water carbon carbon double bond पे water add कर सकता है या water को remove कर सकता है तो इनको हम क्या बोलते हैं वो यमने अभी आपको बताया था क्या बोलेंगे इनको hydrolyze बोलेंगे तो क्या हुजाएगा हमारे correct answer यहाँ पे sorry a option जो हुजाएगा हमारे यहाँ पे correct ठीक है hydrolyze बोलेंगे इनको तो a option जो है तो next question है वो है the active proteolytic enzyme in gastric juice, gastric juice में जो active proteolytic enzyme होता है, यानि जो protein का degradation कर देता है, उसको क्या बूलते हैं, तो protein का digestion करता है, वो enzyme हमारा pepsin होता है, ये सब को पता होगा, ठीक है, next है an enzyme that work in acidic medium, acidic medium में कौन सा काम करता है, pepsin ही काम करता है, इसलिए तो देखो gastric juice में present होता है, gastric juice जो होता है, ये क्या होता है, HCL होता है, hydrochloric acid होता है, हमारे stomach में सब को पता होगा, जिसका pH जो होता है, 1.5 से 3.5 होता है, हमारे gastric juice में, यानि हमारे stomach होता है, उसमें जो juice भरा हुआ होता है, वो basically HCL का बना हुआ होता है, hydrochloric acid का, और इतना pH होता है, यानि कि acidic medium होता है तो यहाँ पर है ना देखो जो भी हमारा कार्बोहाइडरेट का डिग्रेडेशन करने के लिए जो एंजाइम होते है ना जैसे टाइलीन हो गया यह है ना या फिर एक और होता है मुझे नाम नहीं आदार हो उसका तो वो हो गए कार्बोहाइडरेट को जो डिग्रेशन करने वाले जो एंजाइम होते हैं वो हमारे कभी भी स्टमक में नहीं प्रेजेंट होते हैं इवन हमारे सलाइवा तक में प्रेजेंट होते हैं टाइलीन हमारे सलाइवा में होता है क्योंकि जो pepsin enzyme होता है जो protein का degradation करता है ये हमारा best काम करता है acidic medium में तो acidic medium कहां मिलेगा, stomach में मिलेगा intestine में तो basic होता है intestine में तो होता नहीं है acidic ठीक है, तो इसलिए जो pepsin है वो हमेशा और हमेशा हमारा gastric juice में ही मिलेगा तो next question जो है, वो समझ लीजे अच्छे से an enzyme that work in acidic medium यानि कि हमारे stomach में या हमारे gastric medium में जो काम करेगा, वो कौन सा होगा pepsin होगा, बाकि ये trypsin tylin या maltose, ये सारे के सारे enzyme जो है, ये carbohydrate के digestion के लिए हैं ये हमारे stomach में present हो यी नहीं सकते जो है, वो protein को किस में digest कर सकता है, तो देखो protein जो है, ये किस-किस में टूट सकते हैं protein जो है, हमारे peptides में टूट सकते हैं, ये हमारे peptons में टूट सकते हैं, ये हमारे amino acid में टूट सकते हैं, देखो peptide और peptone क्या होते हैं, जैसे protein अगर इतने पाइट का बना हुा है, तो प्रोटिन अगर छोटे-छोटे बहाँ होते हैं, जैसे 4-5-5 आमीनो आचिड की जो चीज़ें बनी हुई होती हैं, उनको हम पेपटाइड और पेपटोन बोलते हैं, अमाइनो एसिड में तो एक यह यह शीमिल करके पेपटाइड और peptone बनाते हैं और जब बहुत सारे amino acid आपस में मिल जाते हैं या हम बोल सकते हैं peptide या peptone आपस में मिल जाते हैं तब जाकर के protein बनती है ठीक है तो protein सबसे पहले peptide और peptone में तोड़ता है फिर peptide और peptone जो है वो amino acid में तूट जाते हैं इसी को तो हम digestion बोलते हैं ठीक है, तो protein का digestion इस सारी के सारी चीज़ओं में होगा, तो यहाँ पर basically हमारा correct answer जो है D हो जाएगा यानि कि peptide और amino acid और यहाँ पर proteosis ठीक है तो यह सारी के सारी चीज़ओं हो जाएगे, तो D option जो है वह हमारा यहाँ पर correct हो जाएगा, next step one of the following enzyme is not involved in carbohydrate digestion carbohydrate के digestion में कौन सा enzyme involved नहीं है तो देखो tylene जो है और amylase और lactase ये सारी के सारी चीज़ें हमारे carbohydrate के metabolism में involved है trypsin को छोड़ करके ठीक है तो B option हमारा यहां पे हो जाएगा correct चलिए next question पढ़ाएंगे next है lactose hydrolysis in small intestine to yield अब देखो lactose है ये sugar है carbohydrate है तो इसका digestion कहाँ पर हो रहा है small intestine के अंदर हो रहा है ठीक है और lactose वाला मैंने आपको कल जो वीडियो थी या परसों वाली थी उसमें हमने carbohydrate पढ़े थी फस्ट वीडियो ही थी वो उसमें मैंने आपको बताए थे lactose को कैसे याद रखेंगे और lactose में क्या क्या प्रेजन होता है तो आपको सब को पता होगा glucose तो सब में होता ही है lactose में galactose और होता है तो c option हमारा correct हो जाएगा ठीक है हमने याद करें थे maltose, lactose और शुक्रोज तीनों चीज़ां याद करें थी तो वो आपको अभी याद होंगी अच्छे से ठीक, glucose, glucose किसमें होता है? Maltose में होता है, glucose, fructose किसमें होता है? शुक्रोज में होता है, glucose, galactose किसमें होता है? Lactose में होता है ठीक है, galactose, galactose किसी में नहीं होता है तो ये तो option ही गलत है ठीक है तो अभी एक और बार फिर से इसको revise कर लेना, next है in which of the following organ they are practically no digestion of carbohydrate यानि कि carbohydrate कर तो digestion होता है, वो कहां पर नहीं होता है, अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था कि mouth में भी होता है, small intestine में ही होता है और small intestine का first part को हम deodenum बोलते हैं, तो यहां पर भी होगा, कहां पर नहीं होगा stomach में, क्योंकि stomach का pH होता है, बहुत कम acidic होता है, 1.5 से 3.5 pH तो वहां पर ये carbohydrate वाले enzyme काम ही नहीं कर पाते, यहां पर ये stomach जो है, यहां पर केवल और केवल pepsin काम कर पाता है, ठीक है, क्योंकि pepsin केवल और केवल यहीं पर ही काम कर पाता है, क्योंकि इसको acidic medium चाहिए काम करने लिए, ठीक है, next question बढ़ेंगे, next है, रैनिन जो है, वो भी एक proteolytic enzyme होता है, जो कि कहां पर बनता है, तो रैनिन जो है, यह हमारा नेक्स्ट है, the tear secretion contained an antibacterial enzyme, जिसको हम क्या बोलते हैं, तो इसको हम बोलते हैं, लाइसो enzyme, यही ही present होता है, हमारे tears के अंदर, यानि कि हमारे आसूं के अंदर, ठीक, चलिए, ठीक है जी, चलो, और कोई दिक्कत हो, तो बता दे न, क्योंकि मैं थोड़ी-थोड़ी दिर बाद ही पढ़ रही हूँ, आपके comments, क्योंकि पढ़ाने पर ज़्यान दे रही हूँ, मैं, है न, चलिए, क्योंकि मुझे यह है कि आज आपके दोनों जो है, वो finish हो जाने चाहिए, जो मिरको लगनी रहा हो जाएंगे, पर मैं कोशिश करती कि enzyme और आपका जो vitamin है, यह दोनों के दोनों मैं आज ही finish कर दूँ, ठीक है, ताकि कल हम anatomy start कर लें, next is which one of the following is secret by pancreas, pancreas जो होता है, वो क्या secret करता है, तो lipase, phospholipase, cholesterol, esterase, देखो, यह तीनों के तीनों enzyme है न, यह basically हमारे fat को digest करने के लिए secret होते हैं, और यह भी हमारे small intestine में secret होते हैं, ठीक है, pancreas और liver, हमारे दोनों चीज़े है, fat को digest करने के लिए, यह enzyme जो है, इनको release करते हैं, हमारे small intestine में, ठीक है, तो D option हमारे यहाँ पे हो जाएगा, correct, यानि कि सारे के सारे, देखो, चाहें lipase हो, चाहें phospholipase हो, चाहें cholesterol esterase हो, यह तीनों ही enzyme fat को, यह lipid को digest करने के लिए हैं, ठीक है, और lipid भी हमारा small intestine में जाकर के ही digest होना start होता है, जो हम कल भी पढ़ रहे थे, कि उससे क्या बनता है, काईम बनता है, और फिर जब वो blood में चला जाता है, तो उसको हम kylo-micron बोलते हैं, ठीक है, वो हम fat वाले में already पढ़ चुके हैं, next है, enzyme used in treatment of cancer, cancer के treatment में कौनसा enzyme use होता है, asparaginage use होता है, तो C option हमारा हो जाता है, यहां पर correct, ठीक चलिए, next question की तरफ बढ़ेंगे, तो next हमारा question है, which of the following enzyme is markedly increased in obstructive liver disease, obstructive liver disease में कौनसा enzyme जो है, वो बढ़ जाता है, ठीक है, तो कौनसा वाला enzyme बढ़ जाता है, alkaline phosphatase, तो यह हमारा A option correct ह जाएगा, which of the following enzyme level are monitored for alcohol abuse in chronic alcoholics, जैसे जो chronic alcoholics का मतलब क्या होगे, जो बहुत टाइम से alcohol consume कर रहे हैं, जो बहुत टाइम से शराब पी रहे हैं, तो उनका जब liver खराब होने लगता है, तो उस case में हमें कौनसे वाले enzyme को हमेशा monitor करना पड़ेगा, कि कितना है, कितना है, कितना बढ़ते हैं, तो next, अगर देखो, आपको ये वाले MCQs जो मैं पढ़ाती हूँ, ये वाले MCQs और प्लस हमारे marathon class स्टार्ट हो रही है, 15 से, और मैं most probably 15 से पहले ही शुरू कर दूँगी, ठीक है, तो ये वाले दोनों अगर हमारे MCQs आपको चाहिए, तो सिरफ और सिरफ 50 रुपे में कोर्स बनाया हुआ है, ये application है, जिसको डाउनलोड करके आप चाहिए, तो 50 रुपे में ले सकते हैं, ये बाकी कोई दिक्कत आई किसी भी चीज में, तो ये हमारा WhatsApp नमबर है, आप यहाँ पर message कर देना, ठीक है, आपको reply मिल जाएगा तुरंट, ठीक तो अभी हम पढ़ेंगे थोड़ा सा vitamins के बारे में, ठीक, अब देखो vitamins जो है न, इसकी आपको एक चीज याद रख लेने हैं, क्योंकि पूछी जा सकती है, कि vitamin जो है, वो जो नाम है, ये किस ने दिया है, तो vitamin नाम दिया है, हमारा funk नहीं, वैसे इनका और भी नाम होता है, प अगर हम vitamin की बात करें, तो vitamin जो होते हैं, ये total 13 vitamin होते हैं, चलो मैं आपको वैसे बताती हूं, vitamin जो होते हैं, ये हमारे दो तरीके को होते हैं, एक को हम बोलते हैं, water soluble vitamin, ठीक है, एक को हम बोलते हैं, water insoluble vitamin या fat soluble vitamin, ठीक है, water insoluble बोल सकते हैं, या फिर fat soluble बोल सकते हैं, यानि कि जो oil में solubilize हो या fat में solubilize हो, ठीक है, तो ये हमारी basically vitamin होती है, अब आपको water soluble vitamin की अगर हम बात करें, तो जो water soluble vitamin होते हैं, वो हमारे होते हैं, केवल और केवल B और C, बकि जो A, D, E के होते हैं, ये हमारे कौन से होते हैं, fat soluble vitamin होते हैं, ठीक है, अब देखो यहा आठ तरीके का हुटा है आपको याद रखना है कौन-कौन से हुदे हैं, आठ तरीके तो B1, B2, B3, ठीक है B3 के बाद में अगर हम बात करें, तो B3 के बाद में B4 होता ही नहीं है, B5 होता है, उसके बाद में B6 बहुत ज़ादा important होता है फिर B7 आ गया इसके बाद मैं 8 नहीं याद रखना है 9 आ गया और 9 के बाद मैं सीधा आईगा 12 ठीक है ये इतने vitamin होते हैं इन सब के नाम याद रखना ना बहुत ज़्यादा जरूर है क्योंकि इन सब के नाम पूछ लिया जाते हैं आपको ठीक है अगर मैं नाम की बात करूँ तो देखो मैंने तो ये जिस तरीके से याद करे थे अगर मैं अपनी बात बताओं तो मैंने तो इस तरीके से याद करे थे क्योंकि मैं ये ऐसे वाले term में ना को बड़ जल्दियाद हो जाते तो मैंने याद करें थे TRPP BFC ठीक है TRPP BFC इतना याद करेंगे असानी से याद हो जाएंगे अब आप बोलोगे मैं यह तो 7 है 1 2 3 4 5 6 7 जबकि यह तो हमारे 8 हैं अगर इनको गिनेंगे तो 1 2 3 4 5 6 7 8 है तो 8 है तो एक कहां गायव हो गया इसमें ठीक है तो B3 जो है ना यह आपको nicotinic acid बोलते हैं या तो इसको है ना और या इसको niacin तो इसको अलग से याद कर लो कि इसको हम क्या बोलते है nicotinic acid या niacin इसके दोनों नाम होते हैं B3 के बाकि आप TRPP BFC इससे याद कर सकते हैं असानी से कोई दिकत नहीं आ है पहला हमा असानी से B3 का हमने लिख लिया है अब B5 का आता है तो 5 का pentothenic acid होता है यह हमें वैसे भी याद रह जाता है 5 penta 5 को यह हमारा pentothenic acid होता है ठीक है तो यह हम ऐसानी से याद हो जाएगा B6 की अगर बात करें तो B6 भी हमारा क्यूंकि बहुत important होता है तो हमें B6 भी याद र पाइरी डॉक्सिन तो यह पी-पी से दो नाम है ना एक पी पहला वाला जो है वो pentothenic acid है जो B5 होगा दूसरा वाला जो पी है वो हमारा होता है पाइरी डॉक्सिन बाकि अगर नेक्स्ट हम बात करेंगे B7 का तो यह B4 biotin होता है ठीक है 7 वाला biotin होता है यह हमारा बालो cobeleamin इसको सिर्फ cobeleamin भी लिख देते हैं तो cobeleamin या sino cobeleamin बात एक ही है ठीक है यह इनके नाम आपको बहुत अच्छे से याद रख लें ना मैं आपको बार बार बूल रही हूं कि यह बहुत जादा पूछे जाते हैं ठीक है बाकि जो vitamin C होता है इसको हम और क्या बोलता हैं disease की कि किस वाली vitamin से कौनसी वाली disease होती है क्योंकि यह भी बहुत important है तो देखो अगर हम vitamin A की बात करें मैं यहाँ पर लिख रही हूं vitamin A की अगर हम बात करें तो vitamin A से होता है हमें night blindness ठीक है night blindness या फिर यह समझ लो एक zero phthalmia करके भी बिमारी होती है वो भी हमारी आखों की ही होती है एक कंजक्टिवाइस टेस जो हमारी कंजक्टिवा होती है आख की वहाँ पर inflammation हो जाता सूजन हो जाती है तो यानि कि यह समझ ले ना आखों वाली कोई भी बिमारी होईगी वो vitamin A की वज़े से ही होगी चाहें वो night blindness हो चाहें वो जीर ओफ थेल्मिया हो चाहें फ की वज़े से berry berry रोग हो जाता है पर वो बचपन में हम vitamin B पढ़ते थे वो actual में vitamin B1 ही होता है ठीक है vitamin B2 की अगर बात करें हम तो B2 की वज़े से इतना जादा कोई important नहीं होती तो यह आप नहीं भी याद रखोंगे तो भी चल जाएगा वैसे इसके वज़े से red हो जाती है ठीक है इतना और यह आएगा भी नहीं क्योंकि इतना important भी नहीं होता जो हमारा B3 वाला होता है यह बहुत important होता है पैलगरा जो बिमारी होती है वो B3 की वज़े से हो जाती है B1 याद रखेगा बहुत अच्छे से berry berry B3 याद रखना है पैलगरा हो जाती है B5 जो है वो भी इतना important नहीं होता pentothenic acid जो होता है पर यह rheumatoid erythritis जो होता है वो बिमारी हो जाती है इसकी कमी की वज़े से rheumatoid erythritis यानि कि जो बेसिकली हमारे जोड़ होते है घुटना हो गया कौनी हो गई या फिर हमारे बेसिकली जितने भी जोड़ होते है वहां पर दर्द हो जात जरूरी होता है तो बाल गिरने लगते हैं अगर बायोटीन ना होतो तो इसका भी ऐसे याद रखो बस बायोटीन बाल ठीक है इतना याद रखो कि बाल जो है उनकी दिक्कत हो जाएगी यानि हेर फॉल वाली दिक्कत हो जाएगी बाकि अगर हम next बढ़ते हैं B9 और B12 जो ह होता है वो हमारा B9 के वज़े से होता है B12 की वज़े से जो होता है वो होता है परनेसियस एनिमिया ठीक है तो इन दोनों का मत्भूलिये का बिलकुल भी किसी भी कीमत पर क्योंकि यह बहुत जादा इंपोर्टेंट है यह दोनों ही पूछे जा सकते हैं यहाना B9 मेगलोब पढ़ते हुए आ रहे हैं तो यह भी आपको पता ही होगा अगर हम विटामिन D की बात करें तो आप लोगों को पता होगा एवाला तो हमने यहां पढ़ लिया ओल्डि नाइट ब्लाइन नाइस ठीक है डीकी अगर हम बात करें तो आपको बता होगा विटामिन D बहुत जिसे हमें हो जाता है इनफॉर्टिलेटी ठीक है इनफॉर्टिलेटी और अगर हम लास्ट बात करें विटामिन K की तो विटामिन के जो होता है ये हमारा ब्लड क्लोटिंग मेकेनिजम जो होता है उसमें काम आता है यह मैंने आपको अल्ड़िडी समझाया हुआ है लग गया मतलब हेमोफीलिया हो सकते हैं अगर कट लग जाए तो खून भेता ही रहेगा वह बंद नहीं होगा विटामिन K जो होता है बेसिकलि इसी की वज़े से हमारा क्लोचिंग होती है और बलड जो है वो मतलब बहना बंद होता है हमारी चोट से ठीक है तो विटामिन के की कमी से क्या हो जाएगा हीमोफीलिय हीमोफीलिय मैंने आपको बताई दिया कि कहीं कट लग गया चोट लग गई तो खून रुके गा नहीं बहता ही रहेगा बहता ही रहेगा तो यह हो जाता है विटामिन केकी कमी की वज़े से, सारी की सारी चीज़े मैं आपको यहीं समझा दी है, विटामिन की मैं कोशिश करूँगी, पूरी वैसे 57 हो रहे हैं, पर मैं कोशिश करूँगी 10 मिनट में अगर यह पूरा का पूरा फिनिश हो जाता है, तो वरना तो हम anatomical start कर लेंगे उसको पढ़ने से पहले जितना भी यह बच जाएगा उसको जल्दी जल्दी कर लूँगी finish उसके बाद anatomical ही start करूँगी चाहे कुछ भी हो ठीक है deficiency of which following vitamin can cause night blindness तो यह मैंने आपको अल्रीडी बता रखा है एक की वज़े से जितने भी हमारे आँखो वाले रोग है सारे एक की वज़े से होगे next question की अगर हम बात करें next question की अगर हम बात करें तो next question होता है हमारा कि Conjunctible Zerosis जो है यह भी किसकी वज़े से होता है तो यहाँ पर भी हमें color जो है उनमें फरक नहीं समझाता है तो यह भी हमारा विटामीने हो जाएगा structure जो है थायमीन की उसमें क्या होता है ठीक है तो थायमीन की structure में थायाजोल रिंग होती है सीधा याद रखो थायमीन थायाजोल ठीक है चलिए next question की तरफ थायमीन जो है यह बीटू होता है चायद आपको पता होगा already है याद करवाय था next है which one of these vitamin is part of coenzyme in मैंसे कौनसी वाली vitamin जो होती है coenzyme का part होती है तो जो हमारी थायमीन होती है ठीक है sorry thiamine हमारी b1 होती है तो जो हमारी thiamine होती है यही ही coenzyme का part होती है तो c option जो है वो correct हो जाएगा next है lactoflavin जो होता है यह क्या होता है तो vitamin b2 होता है उसको हम lactoflavin भी बोलते है देखो मैंने किस तरीके से याद करवाय था TRP करके याद करवाय था TRPP स्टार्टिंग के यही थे इसमें आप तीसरे नंबर पर नियासिन और nicotinic acid और एड कर लो जो बीधिरी होती है ठीक है तो टी जो है थायमीन जो है यह कौनसी है हमारी बीवन बिटामिन है ठीक है बकी जो B2 है वो कौनसी होती है राइबो फ्लेविन होती है तो राइबो या राइबो फ्लेविन दोनों नामों से जानी जाती है दोनों नाम इसके करेक्ट है नेक्स्ट क्वेशन की तरफ बढ़ेंगे पैलग्रा जो है वो किस चीज की वज़े से होता है तो पैलग्रा मैंने अपको कितनी अच्छी तरहीके से समझा है था कि विटामिन B3 की वज विटामिन राइबो फ्लेविन, B3 नियासिन हो गया, B4 होती नहीं है, B5 होती है पैंटो थैनेक ऐसे और B6 होती है पाईरी डॉक्सिन ठीक है तो इस तरीके से याद करोगे सानी से याद हो जाएंगी सारी चीज़ेंगे अगर आपको नहीं भी याद है तो B6 को हम बोलते ह है पाईरी डॉक्सिन, नेक्स्ट कोशन की तरफ बढ़ेंगे, एक्ट पॉर्म जो होती है विटामिन B6 की, उसको हम क्या बोलते हैं तो देखो जेतने भी यह हमारी चाहें पाईरी डॉक्सिन हो, ये तीनों की तीनों ही हमारी एक्टिव फपॉर्म होती है, तो D option करेक्ट ह नेक्स्ट ए इंट्रिंजिक वाइट इंजूरी फेक्टर जो है वो कौन सा होता है किया भूलते हैं तो इसको हम बायो टिन है भी ओप्षन जो है यह हमारा यहां पर हो nesk क्वेशन की तरफ बढ़ेंगे तो थी अफिसियनसी फाल मेंचेह को जाता था है होता है हमारा B9 होता है B9 की deficiency से मैंने आपको क्या बताया था दो टाइप के anemia बताये थे तो folic acid की वज़े से क्या होता है macrocytic anemia ठीक है next cobalt जो है वो किसका constituent होता है sinocobalamin आपने पढ़ा था vitamin B12 क्या होता है sinocobalamin cobalamin किस से आया है cobalt से हाना तो a option जो है वो हमारा यहां पर correct हो जाएगा ठीक चलिए next question की तरफ बढ़ेंगे the common name for vitamin C vitamin C को हम क्या बोलते है scorbic acid बोलते हैं तो d option correct हो जाएगा deficiency of scorbic acid scorbic acid या vitamin C की वज़े से क्या होता है scorbic बच्पन से पढ़ते हुए आ रहे हैं इसमें तो कोई दिकत आने ही नहीं चाहिए है न रिकैटिस scurby यह तो हम बच्पन से पढ़ते हुए आ रहे है night blindness six seven से ही पढ़ते आ रहे हैं next the acid present in lemon and orange lemon और orange में जो खटा बनाता है वो किस acid की वज़े से आता है citric acid की वज़े से आता है c option correct हो जाएगा all are fat soluble vitamin except ठीक है तो किस तरीके से याद करवाए था bc जो है यह तो हमारी water soluble है fat soluble कौन सी है a d e k है न अब देखो यहाँ पर पूछा है कि fat soluble vitamin है सारी के सारी एक को छोड़ करके तो कौन सी हो जाएगी vitamin c vitamin c क्या होती है water soluble vitamin ठीक है यह fat soluble नहीं होती बाकि a d e k यह सारी के सारी हमारी क्या होती है fat soluble होती है ठीक चलिए next question की तरफ बढ़ेंगे next question है यह है which of the following is not a water soluble vitamin में से कौन सी water soluble vitamin नहीं है तो calciferol जो है यह वाली नहीं है बस ठीक है calciferol क्या होता है d को बोलते हैंaldo ठीक है b कोई भी हो चाहें तो b1 से लेकर के b12 तक next question है which of the following can be given for good bone health विटामिन डांतर होता है, जो हमारी विटामिन डी की गमी से होता है। विटामिन D जो होता है वो useful होता है किस चीज के लिए रिकेटिस ना हो इसके लिए या रिकेटिस को बचाने के लिए next question के दरफ बढ़ेंगे हड़ियों का रौ होता है रिकेटिस ث reinforcement होता है रेडी मेडी हड़ियां हो जाती है कमज़ रीята हो जाती है तो इसलिए vitamin E की कमी के वज़े से infertility हो जाती है next है the structure of vitamin K contain vitamin K जो होता है उसमें कौन सा structure होता है तो vitamin K के structure में होता है chromine ring, C option हमारा यहां पे हो जाएगा correct ठीक, चलिए next question के तरफ बढ़ेंगे तो next हमारा question है vitamin K is necessary for किस चीज़ के लिए जरूरी होता है तो मैंने आपको बतायता है blood clotting के लिए जरूरी होता है और blood clotting होने के लिए क्या जरूरी है prothrombin का बनना क्योंकि prothrombin जो है उसी से ही तो thrombin के thread बनते हैं जो मैंने आपको process समझा है तो ecology के अंदर बहुत अच्छी तरीकी से ठीक है तो c option हमारे हां correct हो जाएगा vitamin k की deficiency की वज़े से क्या हो जाएगा तो hemophilia हो जाते ही मोफीलिया मतलब blood जो है वो बहता जाएगा बहता जाएगा रुकेगा नहीं ठीक है hemorrhage क्या होता है hemorrhage होता है यही कि blood जो है वो बहराए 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 रुकी नीरा रक्सराव या फिर हैमरेज ठीक है यानि कि बलड जो है वो बहराए बहराए रुकी नीरा तो हैमरेज या हीमोफिलिया एक ही चीज़ है बहुत बहराए बहराए बहुत शारी चीज़ बहुत लंबी वो चीज़ अपसमेंसे तूट जाती है और एक बीटा क्रोमें रिंग से दो विटामीन घर ठीक है तो जो बीटा के रूटीन से विटामिन A का बनना होता है, यह होता कहां पर है, लेवर के अंदर होता है, A option correct हो जाएगा, इस्ट जो होता है, वो rich source होता है, किसका विटामिन B का, तो B option हमारा यहां पर correct हो जाएगा, ठीक, चलिए, next question की तरफ बढ़ेंगे, तो next question है, FAD and FMN जो है, वो co enzyme form होती है, किसकी यह होती है, देखो दोनो राइबोफलेविन की, तो यह चीज़ याद रखेगा, FAD और FMN, यह दोनो की दोनो किसकी होती है, जबी भी F से start हो, यह याद रखीगा, F से जो start हो रहा है, वो राइबोफलेविन की होती है, और next चीज़ अगर हम जो N से start होता है, यानि NAD, वो किसकी होती है, नियासिन की, नियासिन कौनसी विटामिन होती है, विटामिन B3, ठीक है, और जो हमारी राइबोफलेविन होती है, यह कौनसी होती है, B2, तो इस तरीके से याद रखेगा, B2 वाली जो है, यानि जो राइबोफलेविन है, वो लग रही थोड़े detail में चला जाता है तो शायद ना आए पर फिर भी याद रखना हो सकता है कि आही जाए next देखेंगे vitamin B6 जो होता है वो किस चीज के लिए requirement होती है इसकी तो देखो B6 जो है न इससे ही बनता है gaba यानि की gamma amino butyric acid तो B option हमारा the correct हो जाएगा next परद र tyreसिय जो है यह किस की वज़े से होता है तो जो परस्दीश एनिमिया होता है वह बेसिकली होता था Because euros घश्ट दॉस की वज़े से इंट्रिंसिंग फैक्टर होता है घश्ट्यूस में वह नहीं होता है उसकी वज़ेraum जो हमारा B12 होता है ना, B12 इसी को ही हम intrinsic factor बोलते हैं, ठीक है, तो absent of intrinsic factor of gastric juice, यानि कि जो B12 है, वो हमारे gastric juice में जब absent होता है, उसकी वज़े से parnecious anemia हो जाता है, जो मैं आपको पीछे भी बता रही थी, ये B12 के वज़े से parnecious anemia हो जाता है, और B12 को ही हम intrinsic factor बोलते हैं, जो हमारे gastric juice के अंदर होता है ठीक है चलिए यह gastric में उसको साथ से release होता है यह basically next deficiency जो होती है folic acid उसकी वज़े से क्या हो जाते तो folic acid क्या होता है B9 B9 की वज़े से क्या हो जाता है macrosite अनीमिया हो जाता है तो c option जो है वो हमारा हो जाएगा यहां पर correct और जैसा मैं सोच रही थी कि मैं finish करा दूँगी जल्दी से पूरा का पूरा और हमारा जो पूरा portion है वो finish हो गया है vitamin वाला भी ठीक है तो bio chemistry का मेरे को जितना पढ़ाना था उतना मैं पढ़ा चुकी हूँ